नमस्कार आप देख रहे हैं फरीदाबाद नियूज प्याला गाउं के राजकी उच्च विद्याले के गेट पर विद्यारतियों ने ताला जड़ दिया है क्योंकि स्कूल में टीचर ही नहीं तो बच्चे पढ़ाई कैसे करेंगे और बच्चों ने अपनी परिशानी को समझा और उस परिशानी को दूर करने के लिए रोड जाम करने का फैसला किया और रोड जाम भी कर दिया मौके पर देखिए भारी संख्या में पुलिस बल भी पहुँच चुका है लेकिन परिजन और बच्चे बहुत ही नाराज हैं बहुत ही आक्रोशित हैं और कई दिनों से टीचर नहीं आ रहे थे पढ़ाई नहीं हो रही थी विद्यार्थियों का कैरियर तबाह हो रहा था और इसलिए रोड जाम कर दिया गया है आप लोग देखिए काफी आक्रोशित हैं लोग काफी गुस्से में हैं दोनों तरब वाहन खड़े हो गया हैं काफी बिजी रास्ता है बहुत सारी कमपनिया है और हजारों ट्रक इस रोड से आवगमन करते हैं रोड भी खराब है रोड पर भी गड़े हैं और स्कूल में भी टीचर नहीं आ रहे हैं तो बहुत परेशान है इसलिए रोड जाम किया गया है देखिए मुदिए परेशान है आपको बता दे कई दिनों से ये भी शिकायत आ रही है कि कुछ सरकारी स्कूलों में टीचर आते तो हैं लेकिन गपे लडाते हैं विद्यारतियों पर ध्यान नहीं देते पढ़ाई नहीं कराते और ऐसा खरीदबाद के कई सरकारी स्कूलों में हो रहा है सरकार ने कुछ दिन टाइट किया थ अईसा लग रहा था स्कूल सुधर गये हैं अब पढ़ाई कराएंगे लेकिन अब फिर से पुराना हाग सुरू हो गया है है मले हाय है